Hello everyone, this side Monika Yadav, hope you all good. आज की इस वीडियो में हम एट्थ क्लास की सेल्फ प्रैक्टिस 8b करेंगे। ये 8b एक्सरसाइज का सेकंड पार्ट है। इससे पहले मैं एक वीडियो ऑलरेडी अपलोड कर चुकी हूँ जिसपे हमने क्वेश्चन वन टू फोर किया था। उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में और आई बटन में मिल जाएगा। इस वाले वीडियो में हम क्वेश्चन फाइव से करेंगे।
क्वेश्चन फाइव देखिए, the difference between fifty four percent of a number and twenty six percent of the same number is twenty two thousand five hundred twenty six. What is sixty six percent of that number?
किसी नंबर का
जिसका फिफ्टी फोर परसेंट निकालते हैं और ट्वेंटी सिक्स परसेंट निकालते हैं और उनको माइनस करते हैं तो आता है twenty two thousand five hundred twenty six. तो उस नंबर का हमें सिक्सटी सिक्स परसेंट निकाल के देना है। ओके, नंबर हमें गिवन नहीं है इसलिए हम लेके चलेंगे let the number to be x. ये हमने एक्स ले लिया, ठीक है। देन उसके बाद क्या दिया हुआ है, डिफरेंस दिया हुआ है, किस किस में, फिफ्टी फोर परसेंट और ट्वेंटी सिक्स परसेंट में। फिफ्टी फोर में से हम ट्वेंटी सिक्स माइनस करते हैं तो हमारे पास क्या आता है, ट्वेंटी एट परसेंट। अभी हम डालते हैं according to the question. Question में क्या कहा गया है, twenty eight percent of x equals to क्या है, twenty two thousand five hundred twenty six. Okay, question को समझने की कोशिश करना। जो दो percentage दी गई है इनको हमने सीधा माइनस कर लिया तो हमारे पास आता है ट्वेंटी एट परसेंट, और वो कितना है twenty eight percent, twenty two thousand five hundred twenty six, क्योंकि यहाँ ये डिफरेंस बता रखा है, ठीक है। अच्छा, हमने ना एक्स भी निकालने की ज़रूरत नहीं है। क्वेश्चन में हमसे पूछा था कि सिक्सटी सिक्स परसेंट उस नंबर का निकाल के देना है, ठीक है। यहीं पे हम यूनिटरी मेथड यूज़ करेंगे। अगर twenty eight percent of x है
twenty two thousand five hundred twenty six,
then one percent क्या होगा उस नंबर का ऑफ एक्स। यूनिटरी मेथड क्या कहता है, जब ज़्यादा का दिया हो और हमें एक का निकालना हो तो हम क्या करते हैं, डिवाइड करते हैं। इसको हमने ट्वेंटी एट से डिवाइड कर दिया। देन हमें क्वेश्चन में बोला था कि सिक्सटी सिक्स परसेंट निकालना है ऑफ एक्स इक्वल टू जो वन की वैल्यू आई उसको हम सिक्सटी सिक्स से मल्टीप्लाई कर देंगे। क्लियर?
अभी हम पहले टू की टेबल से काटते हैं, टू थ्री ज़ा सिक्स, टू थ्री ज़ा, ये फोर्टीन ज़ा से कट जाएगा। अभी हम फोर्टीन की टेबल से ही कट दे कर देते हैं, फोर्टीन वन ज़ा, और यहाँ पे आएगा sixteen hundred nine. Okay, sixteen hundred nine को थर्टी थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा fifty three thousand ninety seven. हम नीचे एक लाइन लिख देंगे, sixty six percent of the number is fifty three thousand ninety seven. Question six करते हैं। When one hundred twenty five is subtracted from a number, it is reduced to its thirty seven decimal five percent. What is twenty five percent of this number? यहाँ पे नंबर तो हमें दिया नहीं है, तो पहले तो हम नंबर ही ले लेते हैं। Let the number to be, जो कि हमने ले लिया x, then thirty seven decimal five percent of the number is क्या हो जाएगा, thirty seven decimal five percent of x. ठीक है, इसका डेसिमल और percentage हटा देते हैं तो ये बनता है three hundred seventy five upon thousand, of का मतलब मल्टीप्लाई एक्स, तो यहाँ पे साइड में एक्स लगा देते हैं। क्लियर। अब आगे हम अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन करेंगे। क्वेश्चन में कहा गया था कि नंबर में, नंबर जो कि हमने माना एक्स, उसमें अगर माइनस करें 125 तो हमारे पास क्या बचता है, thirty seven decimal five percent बचता है उस नंबर का, जो कि हमने निकाला था three hundred seventy five x upon thousand, ये अब बचता है। ठीक है, अच्छा अभी हम इस वाले एक्स वाली टर्म की ट्रांसपोजिंग कर देते हैं लेफ्ट हैंड साइड, और 125 की ट्रांसपोजिंग कर देते हैं राइट हैंड साइड। यहाँ आ जाता है x minus three hundred seventy five x upon thousand. ये देखो नेगेटिव है, ये राइट हैंड साइड जाएगा तो ये पॉजिटिव हो जाता है। अब हम एलसीएम लेके इसको सिंप्लीफाई करेंगे, एलसीएम थाउजेंड ही आएगा, एक्स के नीचे कुछ नहीं है तो वन, यहाँ पे thousand x minus three hundred seventy five x रहेगा, that is equal to one hundred twenty five. इनको माइनस करेंगे तो six hundred twenty five x upon thousand आएगा, that is equal to one hundred twenty five.
अभी हम इनकी भी ट्रांसपोजिंग कर देते हैं, इधर सिर्फ एक्स रह जाएगा, यहाँ 125 के साथ क्या आएगा, देखो ये 1000 डिवाइड कर रहा है तो ये राइट हैंड साइड आएगा तो ये मल्टीप्लाई करेगा, और 625 मल्टीप्लाई कर रहा है तो राइट हैंड साइड आएगा, ये डिवाइड करेगा। 25 की टेबल से ही काटते हैं, 25 5 जा 125 और ये जाता है 25 पे, 5 वन जा 5, 5 5 जा। अगेन काटेंगे इसको 5 की टेबल से तो 200 आ जाएगा। एक्स की वैल्यू क्या आ गई हमारे पास, 200। द नंबर इज, नंबर क्या है हमारे पास, 200। अभी हमें निकाल के क्या देना था, 25% of the number, 25 upon 100, of का मतलब मल्टीप्लाई, नंबर क्या है 200 हम निकालेंगे, ठीक है। दो ज़ीरो से दो ज़ीरो काट देंगे, 25 को मल्टीप्लाई करेंगे 2 के साथ तो हमारे पास 50 आ जाएगा। उस नंबर का 25% क्या है, 50।
सेवन क्वेश्चन देखिए, a person spends 75% of his income, एक इंसान जो है अपनी इनकम का 75% खर्च कर देता है। If his income increase by 20%, अगर उसकी इनकम जो है 20% इंक्रीज़ कर दी जाती है, and expenses increase by 15%, और उसका जो खर्च करता है वो, वो 15% बढ़ जाता है, then find the percentage increase in his saving. तो हमें उसकी सेविंग में कितना percentage इंक्रीज़ हुआ है ये बता के देना है। इस क्वेश्चन को करने के लिए हम उसकी टोटल सैलरी 100 ले लेते हैं, तब इजीली ये हो जाएगा, ठीक है। लेट हिज टोटल सैलरी 100, बीस परसेंट उसकी सैलरी इंक्रीज हुई है, देन हिज न्यू सैलरी, देखो हमने टोटल सैलरी 100 ली है तो 100 का 20% भी 20 होगा, तो उसकी न्यू सैलरी आ जाएगी 120। ओके, अब हम उसका खर्चा निकालते हैं, हिज टोटल एक्सपेंडिचर्स। देखो, आ, उसका खर्चा कितना दे रखा है, 75% और 75% 100 का निकालेंगे तो वो 75 ही निकलेगा। ओके, और, अ, इंक्रीज़ कितना होता है उसका खर्चा, 15%, और 15% 100 का निकालेंगे तो 15 ही निकलेगा। इनको ऐड करते हैं तो क्या आता है, 90, 90 उसका खर्चा होगा।
अगर वो कमा रहा है एक सौ बीस रुपये तो नब्बे रुपये वो खर्च कर रहा है। अब हमने निकाल के क्या देनी है? सेविंग निकाल के देनी है। यहाँ मैं लिख देती हूँ ओल्ड सेविंग, पहले उसकी सेविंग कितनी थी? देखो वो सौ रुपये कमा रहा था तो उसमें से वो पिछहत्तर रुपये खर्च कर रहा था, उसकी ओल्ड सेविंग है पच्चीस रुपये। क्लियर? न्यू सेविंग क्या हो गई? न्यू सेविंग हो गई जो ट्वेंटी परसेंट इंक्रीज़ करने के बाद में उसकी सैलरी क्या थी? वन ट्वेंटी, और खर्चा कितना है? नब्बे रुपये का, यही है। तो इनको माइनस करेंगे तो हमारे पास थर्टी आएगा। यहाँ पे हम लिखेंगे सेविंग इंक्रीज्ड, कितनी इंक्रीज हुई है? थर्टी हो गई है ना, थर्टी में से ट्वेंटी फाइव हम माइनस करेंगे, यहाँ आएगा फाइव। अभी इसका percentage जो निकाल के देंगे, यहाँ हम लिखेंगे percentage इंक्रीज, कितना इंक्रीज हुआ है वो हम percentage में निकाल के दे रहे हैं। इंक्रीज का percentage निकालना है तो जितना इंक्रीज हुआ, कितना इंक्रीज हुआ है? फाइव, और निका किस में से निकालते हैं percentage? जो कि पुरानी चीज़ दे रखी थी। ओल्ड सेविंग उसकी कितनी है? ट्वेंटी फाइव की है ना। देन इसको मल्टीप्लाई करते हैं हंड्रेड से, तो इस तरह से हम percentage निकालते हैं। ठीक है, ट्वेंटी फाइव की टेबल से ही कट कर देते हैं। ट्वेंटी फाइव वन जा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव फोर जा हंड्रेड, और फाइव को फोर से मल्टीप्लाई करते हैं तो ट्वेंटी परसेंट हमारा आंसर आता है। इस वाली वीडियो में मैं आपको यहीं तक करवाऊंगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना और शेयर करना। I will upload your next video soon. Till then bye bye, take care, stay connected.